हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Quality Education के आपके अपने इस YouTube चैनल पर। आप और हम लोग थोड़े से लंबे समय के बाद मिल रहे हैं। आज की सेशन में मैं मार्च 2023 के करंट अफ़ेयर्स के 25 बेहतरीन प्रश्न लेकर के आया हूँ। आपका एग्जाम कोई भी हो, करंट अफ़ेयर्स यदि आपके सिलेबस में है तो ये सेशन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और स्पेशली ये सेशन मैंने RAS Pre के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बनाया है। और जैसा कि आप सब लोगों से वादा किया था कि हर महीने के 50 बेहतरीन प्रश्न मैं आपके लिए एग्जाम तक करंट अफेयर के लेकर के आता रहूँगा, उसी सिलसिले में, उसी सेशंस में, उसी प्लेलिस्ट में आज का हमारा ये तीसरा वीडियो है जिसमें आपको मार्च 2023 के करंट अफ़ेयर्स के 50 बेहतरीन प्रश्न मिलने वाले। विद्यार्थियों, आपके एग्जाम की डेट आ चुकी है। 1 अक्टूबर आपका प्री का एग्जाम है, 1 अक्टूबर को आयोजित होगा। अब बहुत कम दिन बचा है और करंट अफ़ेयर्स का बहुत बड़ा रोल रहता है। कम से कम 20 प्रश्न आते हैं और 20 प्रश्नों में से 17-18 प्रश्न आप अटेंड कर सकते हैं, ईजिली कर सकते हैं। इसके लिए बहुत सारे साधन इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी सिलसिले में आप Quality Education के इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। यदि आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से हर ज़रूरी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें। दूसरा, आज की सेशन की और पुराने जितने भी हमारी क्लासेस इस प्लेलिस्ट की है उन सब की पीडीएफ, इस 4K पैनल की पीडीएफ मैं आपको quality education RS टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दूंगा, जहां 1,30,000 से अधिक आप जैसे विद्यार्थियों का हमारा ये परिवार है और वहां जाकर के आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। मित्रों, आप सभी को एग्जाम आ गया है, अपनी तैयारी में बहुत बेहतरीन तरीके से जुट जाना चाहिए। अपने <coughs> प्राथमिकता में केवल और केवल तैयारी रखनी चाहिए और छोटे मोटे काम हैं या तो आप उनका प्रत्यायोजन करें, डिसेंट्रलाइजेशन डिसेंट्रलाइजेशन करें, किसी और को सौंपें या उन काम को कम प्राथमिकता दें या उन्हें हो सके तो बंद कर दें। कितने घंटे पढ़ना ये ज़रूरी नहीं है, ये मायने नहीं रखता कितने घंटे पढ़ना, लेकिन स्मार्ट तरीके से पढ़ना, इस पर मैं आपके लिए एक अलग सेशन लेके आऊँगा कि क्या बचे हुए 50 दिनों में तैयारी करके प्रीलिम्स निकाला जा सकता है। बिल्कुल निकाला जा सकता है। जिनका पहले एक बार प्री हो गया वो लोग तो 20 से 25 दिन पढ़ के भी प्री निकाल लेते हैं, लेकिन 50 दिन में प्रीलिम्स कैसे निकाले या 45 से 50 दिन में कैसे तैयारी करके प्रीलिम्स निकाले, इस पर हम अलग सेशन में बात करेंगे। आज के सेशन में मार्च 2023 के करंट अफ़ेयर्स के प्रश्नों के बारे में चर्चा करने वाले हैं। आप सभी का इस सेशन में फिर से स्वागत है। मज़ा आ रहा है, यदि आपको अच्छा लग रहा है ये सेशन, प्रश्नों का स्टैंडर्ड अच्छा लगेगा तो आप इस सेशन को लाइक कर सकते हैं। पहला प्रश्न आपका, टीबी उन्मूलन के लिए किए गए प्रयासों में राजस्थान वर्ष 2022 में 19वें स्थान से बढ़कर कौन से स्थान पर आ गया? बढ़कर का मतलब सुधार होकर के, 19वें स्थान पर पहले था, अब सुधार होकर के कौन से स्थान पर आ गया है? तो चौथे स्थान पर आ गया है। और इसको लेकर के मार्च 2023 में एक सबमिट होता है, वन वर्ल्ड टीबी समिट। मैं इन प्रश्नों से संबंधित एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको इन प्रश्नों के साथ साथ बताता जाऊंगा। वन वर्ल्ड टीबी समिट।
और यह समिट जो होता है ये 2023 का भारत में आयोजित किया जाता है वाराणसी में। इस समिट में टीबी के किए गए प्रयासों से जो राजस्थान है आपका देश भर में पहले 19वें स्थान पर था और 19वें स्थान से इसका जो प्रदर्शन है बढ़ करके चौथे स्थान पर आ गया है और हम सब राजस्थान वासियों के लिए बड़ी खुशी की ही बात है। इसके साथ साथ इस समिट में आठ जिलों को पुरस्कृत भी किया गया था। राजस्थान के आठ जिलों को पुरस्कृत भी किया गया था। आठ में से दो जिलों को चार जिलों को रजत पदक दिया गया जो कि सेकंड स्थान पर रहे थे और चार जिलों को कांस्य पदक मिला गया। <clears throat> ये प्रश्न भी आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो राजस्थान उन्नीसवें स्थान से बढ़ करके चौथे स्थान पर आ गया है। आपको ये जानकारी ध्यान में रखनी होगी। कौन सा राज्य राइट टू हेल्थ प्रोग्राम लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? आप लोगों को अच्छे से याद होगा कि डॉक्टरों की हड़ताल चली थी, Rajasthan right to health bill लेकर के आई थी राजस्थान गवर्नमेंट। डॉक्टरों ने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट किया था इसके खिलाफ। हालांकि इस विधे इस विधेयक के बाद में सरकार और डॉक्टरों के बीच में सहमति बन गई थी और एक समय बाद गतिरोध समाप्त हो गया था। तो इस तरह का बिल लेने वाला, इस तरह का प्रोग्राम लाने वाला और इस तरह का अधिकार देने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। पहला राज्य कौन सा बन गया है? राजस्थान। और हाल ही में एक समिति भी बनाई गई है, इसका भी आप ध्यान रखना। राइट टू हेल्थ प्रोग्राम के लिए, राइट टू हेल्थ प्रोग्राम के लिए एक नियम एवं उपनियम समिति बनाई गई है। एक नियम एवं उपनियम समिति बनाई गई है। इस समिति के अध्यक्ष डॉक्टर एस के सरीन हैं। इस समिति के अध्यक्ष जिसे बनाया गया है, ये प्रश्न भी आपसे पूछा जा सकता है। इस समिति की अध्यक्षता डॉक्टर एस के सरीन को इसकी अध्यक्षता सौंपी गई है। ये जुलाई माह में हुआ। इस तरह की चीज़ें भी आपको अच्छे से याद रखनी है। तो राइट टू हेल्थ प्रोग्राम लाने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। और राइट टू हेल्थ में अब कोई भी व्यक्ति, मरीज किसी भी हॉस्पिटल में, किसी भी अस्पताल में मुफ्त में इलाज ले सकता है। इसके तहत जो संबंधित चिकित्सालय है वो इलाज करने से मना नहीं कर सकेंगे और स्वास्थ्य का अधिकार लोगों का अधिकार बन गया है। स्वास्थ्य पाने का जो अधिकार है अनुच्छेद 21 का, स्वास्थ्य सेवा पाने का अधिकार, स्वास्थ्य सेवा पाने का अधिकार लोगों का मौलिक अधिकार बन गया है, लोगों का अब अधिकार बन गया है। तो ऐसा करने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है।
राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव 2023, मिलेट्स कहा जाता है मोटे अनाज को, और मोटे अनाज में बाजरा, रागी, ज्वार जो ये आते हैं। वर्ष 2023 को हम मोटे अनाज वर्ष के रूप में मना रहे हैं और इसी सिलसिले में राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव 2023 का जो आयोजन किया गया वो 13-14 मार्च 2023 को दुर्गापुरा जयपुर में आयोजित किया गया। कहाँ किया गया? दुर्गापुरा जयपुर में आयोजित किया गया और बहुत सारी घोषणाएं इसमें की गई थी। इसी घोषणाओं को लेकर के अगला प्रश्न है, राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव 2023 के अवसर पर बाड़मेर के किस स्थान पर क्षेत्रीय बाजरा अनुसंधान केंद्र स्टेशन स्थापित किया जाएगा? देखिए, सम्मेलन था राजस्थान मिलेट्स कॉन्क्लेव, आयोजन हुआ 13 से 14 मार्च 2023, दुर्गापुरा जयपुर में आयोजन इसका किया गया और इसमें कहा गया कि जो मोटे अनाज है, जो मिलेट्स है, उसको लेकर में बाजरा का एक क्षेत्रीय बाजरा अनुसंधान केंद्र स्थापित किया जाएगा। कहाँ पर? बाड़मेर के गुड़ा मालानी में स्थापित किया जाएगा। बाड़मेर के गुड़ा मालानी में इस तरह का एक बाजरा क्षेत्रीय अनुसंधान स्टेशन स्थापित किया जाएगा। वर्ष 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ विधायक का जो सम्मान है वो किसे दिया गया? तो वर्ष 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान अनिता भदेल को दिया गया। यह राइट आंसर है। अनिता भदेल अजमेर दक्षिण से विधायक है, अजमेर दक्षिण से विधायक है। और अमीन खान जो कि शिव बाड़मेर से विधायक है, इनको वर्ष 2022 का सर्वश्रेष्ठ विधायक का अवार्ड दिया गया। तो ये दोनों बातें आप ध्यान रखेंगे कि वर्ष 2022 का सर्वश्रेष्ठ विधायक अमीन खान को मिला है, जो कि शिव बाड़मेर से विधायक है, और वर्ष 2023 को अनिता भदेल को वर्ष 2023 का सर्वश्रेष्ठ विधायक का सम्मान दिया गया, जो कि अजमेर दक्षिण से विधानसभा की सदस्य है। मित्रों, यदि आपको अच्छा लग रहा है ये सेशन, यदि आपको मज़ा आ रहा है तो एक लाइक्स का बटन जरूर दबा दीजिएगा ताकि हम लोगों का मनोबल और बढ़ता चले। डॉक्टर सविता बहन अंबेडकर अंतरजातीय विवाह योजना, इंटरकास्ट जो मैरिज है उसके तहत जो प्रोत्साहन राशि दी जाती थी पहले पाँच लाख रुपए, उसे बढ़ा करके अब कितनी कर दी है? तो उसे बढ़ा करके दस लाख रुपए कर दी है। योजना का नाम क्या है? डॉक्टर सविता बहन अंबेडकर अंतरजातीय विवाह योजना, और प्रोत्साहन राशि पाँच लाख से बढ़ा करके दस लाख कर दी है।
जयपुर के चौक नहीं है, जयपुर के चौप है, जयपुर के चौप है। जयपुर के चौप में बन रहे विश्व के तीसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम क्या होगा? देखिए, पहली बात तो हम सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम की बात कर लेते हैं। तो सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम एक नंबर पे आपका नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम अहमदाबाद है, जिसकी दर्शक क्षमता एक लाख दस हजार दर्शक क्षमता है। दूसरा जो है वो एमसीजी है, मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड है, जिसकी दर्शक क्षमता लगभग एक लाख है। और तीसरा जो सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है वो जयपुर के चौंप में बन रहा है और इस क्रिकेट स्टेडियम को बना रहा है वेदांता ग्रुप। कौन बना रहा है? वेदांता ग्रुप इस क्रिकेट स्टेडियम को बना रहा है। और वेदांता ग्रुप के प्रमुख है अनिल अग्रवाल, तो अनिल अग्रवाल के नाम से क्रिकेट स्टेडियम बनेगा। कुल अनिल अग्रवाल और वेदांता ग्रुप जो उनका है, उनका और आरसीए का, राजस्थान क्रिकेट एसोसिएशन का एक समझौता हुआ। इस समझौते के तहत कुल 400 करोड़ रुपए की राशि प्रथम चरण में लगाई जाएगी। इस 400 करोड़ में से 300 करोड़ जो रुपए है वो वेदांता ग्रुप देगा और 100 करोड़ की जो राशि है वो आरसीए देगी। पहले चरण में ये स्टेडियम तैयार होकर के बनेगा, उसकी ये जो 400 करोड़ का एग्रीमेंट है वो हुआ। तो जो चौंप में विश्व का तीसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है का नाम है अनिल अग्रवाल क्रिकेट स्टेडियम। दिल्ली के विज्ञान भवन में 4 मार्च 2023 को स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान समारोह में किसे जल योद्धा की श्रेणी में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा पुरस्कार दिया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपसे एग्जाम पूछा जा सकता है। तो जयपुर जिले की रहने वाली गायत्री देवी यादव को ये पुरस्कार दिया गया और गायत्री देवी यादव का जो योगदान है वो है सांभर ब्लॉक में, सांभर ब्लॉक में जो फार्म पॉन्ड निर्माण करवाने में महिलाओं की फार्म पॉन्ड जो तालाब है उनके निर्माण में बेहतर योगदान के लिए जल योद्धा की श्रेणी में इनको गायत्री देवी यादव को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा ये पुरस्कार दिया गया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सामाजिक सुरक्षा के तहत दी जाने वाली मासिक पेंशन राशि को न्यूनतम कितने रुपए कर दिया है? तो मुख्यमंत्री ने जो मासिक पेंशन योजना के तहत जो राशि दी जा रही है वो न्यूनतम एक हजार रुपये कर दिया है। और ये जो घोषणा है मुख्यमंत्री महोदय ने बजट 2023-24 में की है। आप लोगों को इस की इस फोर के पैनल की पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल quality education RS.
Quality Education RS नाम से टेलीग्राम चैनल है, जिस पर एक लाख तीस हज़ार से अधिक विद्यार्थियों का आपका परिवार है। वहाँ पर मैं इसको डलवा दूंगा, आप वहाँ से जाकर के इस पीडीएफ के माध्यम से दोबारा से पढ़ भी सकते हैं। अगला प्रश्न, जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान देश में कौन से स्थान पर है? तो जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान देश में, जल जीवन मिशन के तहत राजस्थान देश में आठ हजार नल कनेक्शन, आठ हजार नल कनेक्शन प्रतिदिन अवेलेबल करवाकर, प्रतिदिन उपलब्ध करवाकर देश में तीसरे स्थान पर है, देश में तीसरे स्थान पर है। और जल जीवन मिशन से संबंधित एक और तथ्य है कि ये वर्ष 2024 तक, वर्ष 2024 तक हर घर नल का पानी, टैप वाटर पहुंचाने को लेकर के प्रतिबद्ध है कि देश भर में हर घर में वर्ष 2024 तक पानी की सप्लाई है वो नल से हो जाएगी, इसको लेकर के ये प्रतिबद्ध है। मित्रों, यदि आप करंट अफ़ेयर्स इतना ही पढ़ना चाह रहे हैं, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ना चाह रहे हैं और चाहते हैं कि करंट अफ़ेयर्स की सारी पत्रिकाओं का सार आपको एक जगह पर मिल जाए, तो Quality Education के ऐप पर मेरा एक करंट अफ़ेयर्स का कोर्स चल रहा है। RAS Pre के एग्जाम को लेकर के ये कोर्स बनाया गया है। बहुत ही फ्रूटफुल कोर्स है, मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये प्राइस है, मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये प्राइस है। अब इस एक सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में आ, क्या क्या विशेषताएं हैं ये मैं बता देता हूँ, आप धैर्यपूर्वक सुन लीजिएगा। कोर्स लेना नहीं लेना ये आपके विवेक पर डिपेंड करता है, मैं सारी विशेषताओं को बता देता हूँ। इस एक सौ निन्यानवे रुपये में आपको पूरे दो साल का करंट अफ़ेयर्स मिलेगा, 2022 का और 2023 का करंट अफेयर इसको मैं पूरा का पूरा आपको मिलेगा। जैसा आपके सिलेबस में दे रखा है कि इंटरनेशनल, नेशनल, अंतर्राष्ट्रीय, राष्ट्रीय और राज्य स्तर की प्रमुख घटनाएं, तो यहाँ पर उसी के अकॉर्डिंग ये कोर्स बनाया गया है और हर माह के चार वीडियो में रखे गए हैं। पहला वीडियो अलग से पूरी तरह से अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय घटनाक्रम को जोड़ करके बनाया गया है। एक नवाचार की घोषणा भी मैं करूंगा आज, वो भी ध्यान से सुन लेना। अंतर्राष्ट्रीय एवं राष्ट्रीय घटनाक्रम को। दूसरा सेशन आपका पर्टिकुलर राजस्थान के करंट अफेयर को लेकर के बनाया गया है। ये दोनों सिलेबस के आपके पहले पॉइंट को पूरा करेंगे। फिर चर्चित व्यक्ति, स्थान, संस्थान आपके सिलेबस का दूसरा पॉइंट है, उसको लेकर के तीसरा सेशन बनाया गया है। स्पोर्ट्स को लेकर के एक अलग सेशन बनाया गया है। जैसा आपके सिलेबस में दे रखा है वैसा का वैसा हमने एज इट इज उसी के अकॉर्डिंग चार सेशन लेके आए, बस राजस्थान का पर्टिकुलर अलग से सेशन लेकर के आए। हर सेशन में आपको बहुत सारे मुद्दे जिन पर डिस्कस करेगा, उनमें आपको।
चित्रों के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से यहाँ पर भी कोर्स में अवेलेबल है। उसके साथ साथ वन लाइनर फैक्ट और एमसीक्यूज भी आपको इन सेशंस में मिलने वाले हैं। इनके साथ साथ इन सब की फोर के पैनल की पीडीएफ तो अब तक मैं आपको अवेलेबल करवा ही रहा था। अब विद्यार्थियों की लगातार ये मांग आ रही है कि सर ऐसे अवेलेबल करवाओ जैसे हम इन नोट्स को प्रिंट आउट ले सकते हैं, तो प्रिंटेबल नोट्स भी मैं आपको अवेलेबल करवा रहा हूँ। C U double R E N T current का जो अपना कोर्स है, इस कोर्स में चार सेशन होते हैं। चार सेशन में पहला सेशन, दूसरा सेशन, तीसरा सेशन और चौथा सेशन हर महीने का होता है। पहले सेशन के सामने यहाँ आपको वीडियो मिलेगा और यहाँ वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी। उसके साइड में मैं एक ऑप्शन दिलवा दूंगा, वहाँ पर हो जाएगा प्रिंटेबल नोट्स। कुछ महीनों के नोट्स तो आ चुके हैं, आप वहाँ जाकर के इन चारों महीनों का वर्ड फॉर्मेट में प्रिंटेबल नोट्स अवेलेबल वहाँ में हो चुके हैं। वहाँ जाकर के आप इन नोट्स का अपनी ड्राइव में सेव करके प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, ताकि आपका स्क्रीन टाइम भी कम होगा और आप लोगों के लिए सुविधा भी बनी रहेगी। और इस कोर्स की विशेषता मैं आपको बताता हूँ। इसके साथ साथ निन्यानवे रुपये की मूल्य वाली टेस्ट सीरीज फ्री है, जिसमें सौ से अधिक टेस्ट है। हर टेस्ट में तीस क्वेश्चन है। तीन हजार से अधिक करंट के प्रश्नों का इसमें समावेश किया गया है। यह टेस्ट सीरीज एक बार कोर्स परचेज कर लेने के अगले चौबीस घंटे बाद स्वतः ही जुड़ जाएगी। इसके लिए आपको टेस्ट सीरीज वाले सेक्शन में जाकर के, करंट के टेस्ट सीरीज में जाकर के यह टेस्ट दे देने हैं। साप्ताहिक टेस्ट है। तो इतना सारा पूरा कोर्स आपको मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है और सारा का सारा सार, सारे के सारे करंट अफ़ेयर्स के पूरा का पूरा सार तीन से चार घंटे की वीडियो में आपको अवेलेबल हो जाएगा और उनके नोट्स भी वहां पर अवेलेबल हो जाएंगे। यदि आप करंट अफ़ेयर्स का वार्षिकांक लेने जाओगे तो भी इतनी प्राइस मिलेगी जिसमें आपको दो साल का पूरा कोर्स मिल रहा है। मैं अपनी तरफ से इतना कह कह सकता हूं कि जिस स्टूडेंट ने यह कोर्स खरीदा है, जो खरीदेगा, मैं उसको निराश नहीं होने दूंगा, उसकी उम्मीदों पर पूरा खरा उतरने का प्रयास करूंगा। बाकी निर्णय आपका है, तो समझ के निर्णय लीजिएगा, लेकिन करंट अफ़ेयर्स के इस मैटर में कंटेंट की कोई कोई कमी नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवां प्रश्न, उद्योग विभाग द्वारा वर्ष 2021-22 का हस्तशिल्प रत्न पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो उद्योग विभाग का यह जो पुरस्कार है ये गोपाल प्रसाद शर्मा को प्रदान किया गया। गोपाल प्रसाद शर्मा को वर्ष 2021-22 का उद्योग विभाग का हस्तशिल्प रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया। अगला प्रश्न है, विमेंस प्रीमियर लीग WPL 2023 के पहले संस्करण की विजेता टीम कौन है? देखिए WPL women premier league IPL की तर्ज पर खेला गया और पहला ही संस्करण था जिसकी विजेता टीम तो मुंबई इंडियंस है। मैं आपको इसका राइट आंसर बता देता हूँ। मुंबई इंडियंस ने दिल्ली कैपिटल्स को हराया था। दिल्ली कैपिटल्स को हराया था कितना? सात विकेट से। मुंबई इंडियंस की कप्तान हरमनप्रीत कौर जो भारत की टी ट्वेंटी की कप्तान है वो थी, और दिल्ली कैपिटल्स की कप्तान मैग लेनिंग थी, ऑस्ट्रेलिया की खिलाड़ी है मैग लेनिंग। मैग लेनिंग को ही ऑरेंज कैप मिली थी सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी के रूप में, और इन्होंने 345 रन बनाए थे। और पर्पल कैप की बात करें तो हेली मैथ्यूज को पर्पल कैप मिली थी। हेली मैथ्यूज मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी है, इनको ये पर्पल कैप मिली थी सर्वाधिक विकेट लेने के लिहाज से। 15 विकेट इनको मिले थे सर्वाधिक विकेट लेने के लिहाज से हेली मैथ्यूज को, जो कि मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी है, उनको ये मिला था। आईबीए वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कुल कितने स्वर्ण पदक जीते? बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। International boxing association world boxing championship का महिलाओं का, इसमें शायद महिला मिस हो गया, इसमें भारत ने कुल 4 स्वर्ण पदक जीते। और इसका जो आयोजन है, इसका मैं बात बताऊं आपको, इसका आयोजन भी नई दिल्ली में किया गया, KD Jadhav indoor stadium, KD Jadhav indoor stadium New Delhi में इसका आयोजन मार्च में किया गया। केडी जाधव इंडोर स्टेडियम नई दिल्ली में इसका आयोजन कब किया गया? मार्च में किया गया। जो 4 पदक जीते वो किस किस ने दिलवाए? वो भारत की बॉक्सर नीतू घंघास को मिला एक, दूसरा जो पदक है वो स्वीटी बूरा को मिला, एक पदक निखत जरीन लेके आई गोल्ड, मैं चाह रहा हूँ गोल्ड की बात कर रहा हूँ, और एक पदक चौथा लवलीना बोरगोहेन को मिला है, ओलंपिक चैंपियन, ओलंपिक पदक विजेता लवलीना बोरगोहेन को मिला है। ये भारत की बेटियां, ये भारत की बॉक्सर जिन्होंने आईबीए में <clears throat> वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत को 4 स्वर्ण पदक जिताए हैं, 4 गोल्ड मेडल भारत को दिलवाए हैं। उत्तर प्रदेश के रायबरेली में हॉकी स्टेडियम का नाम भारत की किस महिला खिलाड़ी के नाम पर रखा गया? तो वो रानी रामपाल के नाम पर रखा गया। इसके नाम पर रखा गया? रानी रामपाल के। प्रश्न आपको रायबरेली का भी पूछा जा सकता है कि रानी रामपाल के नाम से हॉकी स्टेडियम का नाम रखा गया, वो क्या नाम रखा गया? ये रखा गया रानी रामपाल गर्ल्स हॉकी टर्फ, ये इस स्टेडियम का नाम रखा गया है। गणित के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार कहा जाने वाला एबेल प्राइज 2023 किसे प्रदान किया गया? देखिए, नॉर्वे के एक प्रसिद्ध गणितज्ञ हुए थे, नॉर्वे के प्रसिद्ध गणितज्ञ हुए हैं हेनरी निकल्स एबेल। 27 साल की उम्र में इनका निधन हो गया था और इनकी स्मृति में ही एबेल प्राइज दिया जा रहा है। एबेल प्राइज का संबंध गणित के क्षेत्र से है और वर्ष 2023 का ये जो पुरस्कार है ये लुइस ए कैफरेली को दिया गया है। लुइस ए कैफरेली अर्जेंटीना के गणितज्ञ है। कहाँ के गणितज्ञ है? अर्जेंटीना के गणितज्ञ है और उनको ये अवार्ड दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान, बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 किसे प्रदान किया गया? तो देखिए ये जो सरस्वती सम्मान है ये 1991 से शुरुआत हुई थी इसकी और 1991 से दे कौन रहा है? के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा? के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है। इसमें संविधान की आठवीं अनुसूची, संविधान की आठवीं अनुसूची जो कि भाषा से संबंधित है, इसमें जो 22 भाषा है उन 22 भाषा में से पिछले 10 सालों में, पिछले 10 सालों में इतना बेहतर कंटेंट मेरे कोर्स में इससे भी बहुत बेहतर है। ये तो प्रश्न है इसलिए इनके साथ साथ मैं बता रहा हूँ, बाकी कोर्स में ये सारी चीज़ें बताई हुई है। संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषा में पिछले 10 सालों में प्रकाशित प्रथम कृति के लिए यह पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की जो राशि है, इनामी राशि, वो रुपये पंद्रह लाख दी जाती है, पंद्रह लाख दी जाती है। अब प्रश्न कह रहा है ये इस क्रमांक बत्तीसवां जो क्रमांक है वो 2022 में वो किसे प्रदान किया गया? तो मित्रों वो प्रदान किया गया शिव शंकरी को। इनका शिव शंकरी तमिल भाषा की लेखिका है और इनको जिस रचना के लिए मिला गया था उस रचना का नाम है सूर्यवंशम। यह उपन्यास है और सूर्यवंशम रचना के लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। सूर्यवंशम सेट मैक्स पे आने वाली फिल्म नहीं, सूर्यवंशम ये इनकी रचना का नाम है, उपन्यास है, उनके लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। देखिए बत्तीसवां सरस्वती सम्मान उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू हुआ, के के बिड़ला फाउंडेशन देता है। संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा में पिछले 10 सालों में प्रकाशित सर्वोत्कृष्ट प्रथम रचना के लिए दिया जाता है। इनामी राशि 15 लाख है और 2022 का ये प्रया जो पुरस्कार है शिव शंकरी को तमिल भाषा की लेखिका उनको सूर्यवंशम उपन्यास के लिए प्रदान किया गया। अगला प्रश्न है बत्तीसवां व्यास सम्मान। देखिए ये भी 1991 से शुरू हुआ है। ये जो व्यास सम्मान है ये भी उन्नीस सौ इक्यानवे से शुरू हुआ है। ये व्यास सम्मान भी के के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा दिया जाता है।
बस इसमें है कि हिंदी भाषा के लिए किए गए बेहतर प्रयासों, हिंदी भाषा की रचना के लिए दिया जाता है और इसमें जो पुरस्कार राशि है वो रुपये चार लाख है। पुरस्कार राशि रुपये चार लाख दी जाती। अब बात कर रहा है 2022 में ये पुरस्कार किसे मिला, तो वर्ष 2022 में ये पुरस्कार मिला डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को। ज्ञान चतुर्वेदी का संबंध, वैसे भी इस पुरस्कार का संबंध हिंदी भाषा से है, तो ये हिंदी भाषा के ही कवि है और इनका जो उपन्यास है जिसके लिए इनको मिला है उसका नाम है पागल खाना। उनका नाम क्या है? पागल खाना। मार्कोनी पुरस्कार 2023 जो सूचना एवं संचार के क्षेत्र का नोबेल कहा जाता है, आईटी क्षेत्र का नोबेल क्या कहा जाता है? सूचना, इंफॉर्मेशन एवं संचार, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन सेक्टर का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। किसको कहा जाता है? मार्कोनी पुरस्कार को। 2023 का यह पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये प्रोफेसर हरि बालाकृष्णन को दिया गया है। भारतीय मूल के प्रोफेसर है और ये वर्तमान में मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यानी एमआईटी में प्रोफेसर है, यूएस में प्रोफेसर है और प्रोफेसर हरि बालाकृष्णन को ये पुरस्कार दिया गया है। फीफा द्वारा वर्ष 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर के रूप में किसे नामित किया गया? तो लियोनेल मेसी को जो है वो फीफा द्वारा वर्ष 2022 के सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर के रूप में नामित किया गया। करीम बेंजेमा को फीफा का बैलन डी ओर पुरस्कार दिया गया, जो कि सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। ये बैलन डी ओर पुरस्कार 2000 दिया गया। करीम बेंजेमा फ्रांस के खिलाड़ी है और इनको पहली बार मिला है। यदि हम बैलन डी ओर की बात करें, सिर्फ बैलन डी ओर की बात करें तो ये सात बार मिला है मेसी को और पांच बार मिला है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को। क्रिस्टियानो रोनाल्डो सी आर सेवन को पांच बार ये पुरस्कार मिला हुआ है। लेकिन यहाँ पर प्रश्न में सर्वश्रेष्ठ फुटबॉल पुरुष फुटबॉलर के रूप में बात की है तो लियोनेल मेसी। यदि हम 2022 की महिला वर्ग की बात करें तो एंटीनिया पुटलेस जो कि पुर्तगाल के खिलाड़ी है, इनको वर्ष 2022 की महिला कैटेगरी में सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर के रूप में नामित किया है। हाल ही में 8 मार्च 2023 को वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनने का गौरव किसे प्राप्त हुआ? तो ये जो गौरव है ये प्राप्त हुआ कैप्टन सालिजा धामी को। कैप्टन सुश्री सालिजा धामी, कैप्टन सुश्री सालिजा धामी को ये जो है गौरव प्राप्त हुआ। कौन सा गौरव? वायुसेना में लड़ाकू इकाई की पहली महिला कमांडर बनने का गौरव। हाल ही में टाइम पत्रिका द्वारा विश्व के महानतम स्थानों की सूची में किन दो भारतीय स्थानों को शामिल किया गया? तो जिन दो भारतीयों को किया गया वो है मयूरभंज और लद्दाख। ये इसका राइट आंसर है। लद्दाख इकतीसवें स्थान पर रखा गया है महानतम पचास स्थानों में से, और मयूरभंज को बत्तीसवें स्थान पर किया गया है। मयूरभंज कहाँ पर है? मयूरभंज उड़ीसा में है और सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान के लिए इनको दिया गया है। लद्दाख खुद लद्दाख खुद यूटी है, संघ राज्य क्षेत्र है या केंद्र शासित प्रदेश है। भारत व सिंगापुर की सेनाओं के बीच आयोजित अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र के तेरहवें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो से तेरहवें संस्करण का जो आयोजन है वो जोधपुर एयरफोर्स स्टेशन पर किया गया। अभ्यास का नाम है बोल्ड कुरुक्षेत्र और ये बोल्ड कुरुक्षेत्र हमेशा ही भारत और सिंगापुर इन दोनों की सेनाओं के बीच में होता है। इस बार जो आयोजित हुआ संस्करण इसका, यह तेरहवां संस्करण है। हर साल आयोजित होने वाला ये द्विपक्षीय वार्षिक अभ्यास है। सेंट्रल बैंकिंग द्वारा वर्ष 2023 का गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? इसको आप इंपॉर्टेंट लगा लो। तो वर्ष 2023 का गवर्नर ऑफ द ईयर पुरस्कार शक्तिकांत दास को प्रदान किया गया और ये शक्तिकांत दास आरबीआई के गवर्नर है, आरबीआई के वर्तमान गवर्नर है और इनको कोविड नाइन्टीन में बेहतर फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए कोविड नाइन्टीन के दौरान कोविड नाइन्टीन के दौरान बेहतर वित्तीय प्रबंधन के लिए इनको ये पुरस्कार मिला गया। बेहतर वित्तीय प्रबंधन के लिए इनको ये पुरस्कार मिला है। अब ये आरबीआई के दूसरे गवर्नर है, इनसे पहले भी एक गवर्नर को ये पुरस्कार दिया जा चुका है, गवर्नर ऑफ द ईयर दूसरे गवर्नर है। इनसे पहले यदि हम प्रथम की बात करें तो प्रथम गवर्नर जिन्हें गवर्नर ऑफ द ईयर का पुरस्कार मिला उनका नाम है रघुराम राजन। ये पुरस्कार देती कौन है? सेंट्रल बैंकिंग एक संस्थान है, वो देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की किस महिला खिलाड़ी को BBC Indian sports woman of the year 2022 से सम्मानित किया गया? मीराबाई चानू को। इनको 2022 का भी ये पुरस्कार मिला और 2021 का भी ये पुरस्कार मिला। यानी हम कह सकते हैं मीराबाई चानू वेट लिफ्टर है, लगातार।
दो वर्षों के लिए, लगातार दो वर्षों के लिए यह पुरस्कार कौन सी BBC Indian sports of the year पाने वाली पहली महिला खिलाड़ी ही मीराबाई चानू हैं। पाले पाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी। 2022 का भी और 2021 का भी। मीराबाई चानू का संबंध किस खेल से है? वेट लिफ्टिंग से है, भारोत्तोलन। भारोत्तोलन में दो कैटेगरी होती है, स्नैच और दूसरा clean and jerk. Lovlina Borgohain का संबंध बॉक्सिंग से है, पीवी संधू बैडमिंटन से है, साक्षी मलिक रेसलिंग कुश्ती से है। शिक्षा मंत्रालय ने जेई मेंस सहित देश के अन्य प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए किस नाम से एक नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया? तो वो जो नया प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जेई मेंस के लिए, वो साथी नाम से किया, S A T H double E, यानी self assessment test for the joint entrance exam. अब देखिए यहाँ से एस साथी, ए टी एच और डबल ई एंट्रेंस एग्जाम, साथी नाम से ये जो है लॉन्च किया है। Joint assessment test for help of, ये जो हेल्प है ये एच है, एंट्रेंस एग्जाम ई ई वाला है ना, इस नाम से लॉन्च किया। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत कौन से स्थान पर आ? पहले तो हम बात कर लेते हैं वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में ये जारी कौन करता है? तो United Nation Sustainable Development Solution Network, इसके द्वारा ये जारी किया जाता है हर बार। इस बार इसमें कुल एक सौ सैंतीस देश थे, कुल एक सौ सैंतीस देश थे। जो इनका स्कोर होता है, स्कोर जीरो से लेकर के दस के बीच में होता है। फर्स्ट स्थान पर इस बार फिनलैंड है और एक सौ सैंतीसवें स्थान पर इस बार अफगानिस्तान है। लेकिन ये सब तो हमसे प्रश्न में पूछा ही नहीं है, हमसे प्रश्न में पूछा है भारत कौन से स्थान पर है, तो भारत इसमें एक सौ छब्बीसवें स्थान पर है। ये राइट आंसर है, भारत एक सौ छब्बीसवें स्थान पर है हैप्पीनेस के मामले में। एक और ताजुब होगा आपको कि पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान हैप्पीनेस के मामले में एक सौ आठवें स्थान पर है।
ठीक है, हम मान लेते हैं, लेकिन ये कोई सही डेटा नहीं है। और पिछले दो साल से जितने भी रैंकिंग और ये इंडेक्स और सूचकांक आ रहे हैं, मैं फिर से कह रहा हूँ, इन सब में भारत की स्थिति को जानबूझ करके पीछे धकेला जा रहा है। इसके दो कारण हैं। एक तो ये जो डेटा, ये सर्वे किए जाते हैं, बहुत छोटी सी जनसंख्या के आधार पर किए जाते हैं और कम से कम तीन चार हज़ार प्रश्न लोगों से पाँच सात दस प्रश्न के आधार पर भारत का पूरा निष्कर्ष निकालना संभव नहीं है, क्योंकि 140 करोड़ लोगों में से अब तीन चार हज़ार लोगों के जवाबों के आधार पर भारत की स्थिति का आकलन कर सकते हो, ये कारण सही नहीं है। दूसरा, ये जितनी भी एजेंसीज है, ये वेस्टर्न मीडिया की एजेंसीज है, इनमें से अधिकांश ये एजेंसी वेस्टर्न मीडिया की है, वो वेस्टर्न मीडिया भारत की उभरती हुई ताकत को कहीं ना कहीं पचा नहीं पा रहा है। तो ये दोनों कारण हैं और ये दोनों कारण मुझे लगता है कि इन रैंकिंग में भारत को पीछे की ओर धकेल रहे हैं। इसलिए धकेल रहे हैं क्योंकि इन रैंकिंग के आधार पे किसी भी देश में निवेश आता है, किसी भी देश में इन्वेस्टमेंट आता है, तो वो इन्वेस्टमेंट करने वाली एजेंसियां रैंकिंग देखती है कि इस इन इन मामलों में इनकी क्या स्थिति है, तो उन सबसे बचाने के लिए भारत के साथ ये किया जा रहा है। और पहले वाला कारण ज़्यादा सटीक है। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश के साथ डीजल आपूर्ति हेतु पाइपलाइन का निर्माण किया गया? तो देखिए, पहले तो मैं इसका आपको राइट आंसर दे देता हूँ कि है बांग्लादेश। इस पाइपलाइन का नाम है इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन। पूरी की पूरी भारत ने ही निर्माण की है, सौ प्रतिशत वह जो है वो भारत ने किया है। लेकिन इसकी लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 130 किलोमीटर है। 130 किलोमीटर में से केवल 6 किलोमीटर भारत में है, केवल 6 किलोमीटर भारत में है, बाकी 124 किलोमीटर लंबाई जो है इसकी बांग्लादेश में है। कहाँ पर है? बांग्लादेश में है। लेकिन भारत ने इसलिए किया निर्माण क्योंकि इसका फायदा भारत को यह परिवहन लागत जो भारत डीजल बांग्लादेश को कर रहा है वो कम होगी, डीजल डीजल की कम होगी, इसलिए भारत ने इंडिया बांग्लादेश फ्रेंडशिप पाइपलाइन के नाम से ये पाइपलाइन की है डीजल की सप, सप्लाई के लिए। किसको? बांग्लादेश को। पांचवा आसियान भारत व्यापार शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में आयोजित किया गया। ब्रिक्स समूह के न्यू डेवलपमेंट बैंक में नवीनतम नौवां सदस्य देश कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। जो ब्राजील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका का जो बैंक है, कौन सा? New development bank. इस बैंक में ब्रिक्स के कंट्रीज तो है ही है, ये पांच कंट्रीज तो है ही है, लेकिन इसके अलावा चार और कंट्रीज है। कौन कौन से है? बांग्लादेश है, उरुग्वे है और एक मेरे ख्याल से यूएई है, और ये पांच, ये तीन, ये आठ, अब नौवें के रूप में शामिल हुआ है मिस्र। नौवें के रूप में शामिल कौन हुआ है? मिस्र न्यू डेवलपमेंट बैंक का नौवां सदस्य है। इसके साथ साथ एक आप ध्यान रखना, अभी हाल ही में एससीओ का वर्चुअल शिखर सम्मेलन हुआ और किसकी अध्यक्षता में हुआ? भारत की अध्यक्षता में हुआ। कब हुआ? चार जुलाई को किया गया, चार जुलाई 2023 को। यहाँ पर भी एक नया नौवां सदस्य देश बना और वो बना ईरान।
देखिए ये है एससीओ का और ये बात कर रहे हैं ब्रिक्स का। ब्रिक्स की न्यू डेवलपमेंट बैंक का नौवां सदस्य है मिस्र। शंघाई सहयोग संगठन का नौवां सदस्य है ईरान। आठवें रायसीना डायलॉग में मुख्य अतिथि के रूप में किसने भाग लिया? तो इटली की प्रधानमंत्री जियोर्जिया मेलोनी। ये जो रायसीना डायलॉग है ये ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन द्वारा आयोजित किया जाता है और इसके साथ साथ भारत का विदेश मंत्रालय इन दोनों के द्वारा आयोजन किया जाता है। और इस बार के आयोजन में जो हमारे मुख्य अतिथि थे, जो चीफ गेस्ट थी, वो जियोर्जिया मेलोनी थी। ये इटली की प्रधानमंत्री है। कौन है? इटली की प्रधानमंत्री है जियोर्जिया मेलोनी। लोकतंत्र रिपोर्ट 2023 में लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स एलडीआई में भारत कौन से स्थान पर है? देखिए लोकतंत्र रिपोर्ट 2023 है। ये लोकतंत्र रिपोर्ट स्वीडन की एक संस्थान है, स्वीडन की एक संस्थान जिसका नाम है वी डैम, जिसका नाम क्या है? वी डैम। पूरा नाम है जिसका variety of democracy, variety of democracy. ये दो प्रकार की सूचकांक जारी करती है, एक एलडीआई और एक EDI. LDI liberal democratic index, EDI electoral democratic index. तो इसमें 2023 की रिपोर्ट में इंडिया की हम बात करें तो इंडिया एलडीआई में 97वें स्थान पे है, ये इसका मतलब ये इसका राइट आंसर है। और ईडीआई में इंडिया 108वें स्थान पर है। ये दोनों अलग अलग रिपोर्ट अलग अलग पैमानों के आधार पर जारी की जाती है। तो लोकतंत्र सूचकांक 2023 का स्वीडन की एक संस्थान वी डैम द्वारा वैरायटी ऑफ डेमोक्रेसी द्वारा जारी की जाती है। दो अलग अलग सूचकांक है, लिबरल डेमोक्रेटिक इंडेक्स और इलेक्टोरल डेमोक्रेटिक इंडेक्स। दोनों में भारत की जो रैंक है वो एलडीआई में संतानवे स्थान पे है और ईडीआई में 108वें स्थान पे है। प्रश्न में पूछा है लोकतंत्र रिपोर्ट 2023 में लिबरल डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत कौन से स्थान पर है, तो भारत संतानवे स्थान पर है। लोकतंत्र रिपोर्ट 2023 में इलेक्ट्रॉनिक इलेक्टोरल निर्वाचित इलेक्टोरल डेमोक्रेसी इंडेक्स ईडीआई में भारत कौन से स्थान पे है? भारत 108वें स्थान पर है। और एलडीआई में बात करें तो एलडीआई में भारत कौन से स्थान पर था? भारत 97th स्थान पर था। एलडीआई में इंडिया 97th पे है और ईडीआई में इंडिया 108वें पे है। हाल ही में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपना पहला पनडुब्बी base BNS Sheikh Hasina, Bangladesh naval base BS Sheikh Hasina बना लिया है? बांग्लादेश ने बना लिया है। और ये किसके सहयोग से बनाया है? चीन के सहयोग से बनाया है। चीन ने इनको सपोर्ट किया और चीन के सहयोग से बनाया। ये भारत के विदेश संबंधों के लिए कोई ज़्यादा ठीक नहीं है, क्योंकि इस क्षेत्र में चीन का प्रभाव बढ़ रहा है। मालदीव पहले से चीन के कर्ज में दबा हुआ है, श्रीलंका चीन के कर्ज में दबा हुआ है और बांग्लादेश भी इस ओर जा रहा है।
तेरह मार्च 2023 को रामचंद्र पौडेल ने किस देश के तीसरे राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया? तो रामचंद्र पौडेल नेपाल के तीसरे राष्ट्रपति बनते हैं। विद्या देवी भंडारी और एक और बनते हैं, मुझे अभी नाम याद नहीं आ रहा है, लेकिन रामचंद्र पौडेल इसके तीसरे राष्ट्रपति बनते हैं। 10 मार्च 2023 को शी जिनपिंग अपने राष्ट्रपति के रूप में कौन से कार्यकाल के लिए पुनः निर्वाचित होते हैं? तो ये तीसरे कार्यकाल के लिए पुनः निर्वाचित होते हैं और इनसे पहले केवल माओ त्से तुंग ही चीन के तीन बार राष्ट्रपति बने। तीसरी बार राष्ट्रपति बनने के लिए इनको संविधान में संशोधन करना पड़ा और शी जिनपिंग संविधान में संशोधन करके चीन के तीसरी बार लगातार राष्ट्रपति बने। स्काई ट्रैक्स एयरपोर्ट अवार्ड्स 2023 में विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट किसे घोषित किया गया? तो सिंगापुर के चांगी एयरपोर्ट को विश्व का सर्वश्रेष्ठ एयरपोर्ट घोषित किया गया। अगला प्रश्न है, ऑक्स में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है? तो देखिए ए यू के यू एस, नाम से ही पता है ए यू के और यू एस, तो यू के और यू एस तो इसमें शामिल है, ए मतलब ऑस्ट्रेलिया शामिल है, तो कौन शामिल नहीं है? फ्रांस शामिल नहीं है। ए इन तीनों राष्ट्रों के ऑस्ट्रेलिया का ए है, यूके का यूके है और यूएस का यूएस है, इनके पहले पहले नामों से ही बना है ऑक्स। भारत के साथ एक अभी त्रिपक्षीय सहयोग पहल हुई है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। ट्राइलेटरल कोऑपरेटिव इनिशिएटिव त्रिपक्षीय सहयोग पहल हुई है, उसमें तीन देश शामिल आए हैं और उसमें तीन देश कौन कौन से हैं? एक है भारत, दूसरा है फ्रांस और तीसरा है यूएई, संयुक्त अरब अमीरात। 8 मार्च 2023 को डॉक्टर मणिक शाह ने अपने मुख्यमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के रूप में किस राज्य के मुख्यमंत्री बने? यह प्रश्न बहुत सरल सा है। नॉर्थ ईस्ट के तीन राज्य में चुनाव हुए, आप लोग इसको गूगल भी कर लोगे तो भी आपको इसका उत्तर मिल जाएगा। इस प्रश्न का उत्तर मैं नहीं दूंगा। नेशनल पीपुल्स पार्टी के कॉनराड संगमा भाजपा के साथ गठबंधन करके लगातार दूसरी बार किस राज्य के मुख्यमंत्री बने? कॉनराड संगमा किस राज्य के मुख्यमंत्री बने आपको अच्छे से याद होना चाहिए। तीनों राज्य डॉक्टर मणिक साहा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री बने, चलो मैं आपको बता देता हूं भाजपा के। कॉनराड संगमा मेघालय के मुख्यमंत्री बने हैं। और तीसरा प्रश्न शायद नेफ्यू रियो का है, तो मुख्यमंत्री के रूप में कौन बने? नेफ्यू रियो बने हैं नागालैंड के मुख्यमंत्री। ये बहुत सरल सरल से प्रश्न है। चौबीस मार्च 2023 को राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता खत्म कर दी गई, वे देश के किस लोकसभा क्षेत्र से सांसद थी? देखिए अभी आज की स्थिति यह है कि इनकी लोकसभा सदस्यता वापस से बहाल कर दी है, लेकिन चूंकि प्रश्न कह रहा है इनकी लोकसभा सदस्यता खत्म कर दी थी, तो इन्होंने चुनाव दो जगह से लड़ा था, लेकिन ये वायनाड केरल से सांसद थे। एक जगह ये अमेठी से चुनाव हार गए थे स्मृति ईरानी के सामने।
ग्रीन पोर्ट और शिपिंग में भारत के पहले राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन 22 मार्च 2023 को कहाँ किया गया? गुरुग्राम, हरियाणा में इसका उद्घाटन किया गया। भारत का पहला ग्रीन पोर्ट टग और शिपिंग का पहला राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र स्थापित कहाँ किया? गुरुग्राम, हरियाणा में। हाल ही में 18 से 19 मार्च 2023 को भारत के किस शहर में ग्लोबल मिलेट्स श्री अन्न का सम्मेलन आयोजित किया गया? तो भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में ग्लोबल मिलेट्स श्री अन्न का जो है आयोजन किया गया। 12 मार्च 2023 को कौन से रेलवे प्लेटफॉर्म विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बन गया है? तो सिद्धारूढ़ स्वामी जी रेलवे स्टेशन हुबली कर्नाटक, 1507 मीटर लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है। और ये जो है विश्व का, वर्ल्ड का, न केवल भारत का बल्कि वर्ल्ड का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म, रेलवे प्लेटफॉर्म बन गया। पहले कौन सा था? तो पहले गोरखपुर रेलवे स्टेशन जो है वो सबसे लंबा प्लेटफॉर्म था। हाल ही में भारत के जम्मू कश्मीर में किस नदी पर भारत का पहला केबल आधारित रेलवे पुल बनाया जा रहा है? तो भारत के जम्मू कश्मीर की अंजी नदी पर भारत का रेलवे का पहला केबल आधारित पुल बनाया जा रहा है। राजस्थानी साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष 2022-23 के लिए मीरा पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा। देखिए, पहली बात तो राजस्थान साहित्य अकादमी ये है कहाँ पर? उदयपुर में है और उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना होती है। इसके सर्वोच्च पुरस्कार का नाम क्या है? सर्वोच्च पुरस्कार का नाम है मीरा पुरस्कार। मीराबाई के नाम पे ये पुरस्कार दिया जाता है। इस पुरस्कार की राशि की बात करें तो ये इस पुरस्कार में पिचहत्तर हजार रुपये की राशि जो है इनामी राशि दी जाती। वर्ष 2022-23 के पुरस्कारों की घोषणा की, इनमें रति सक्सेना को पुरस्कार दिया गया और रति सक्सेना की किस कृति के लिए दिया गया? वो है हंसी एक प्रार्थना। हंसी एक प्रार्थना। इनसे पहले अभी हाल ही में इन्होंने 2021-22, 2020-21 और 2019-20 इन तीनों सालों के बचे हुए पुरस्कारों की घोषणा की है। न केवल मीरा पुरस्कार देती है बल्कि सुधींद्र पुरस्कार, रवि रांगेय राघव पुरस्कार, कन्हैया लाल सहल पुरस्कार, जनार्दन राय नागर पुरस्कार। हालांकि ये जनार्दन राय नागर पुरस्कार तो बाहर राजस्थान सरकार देती है, 1 लाख रुपए इसका इनामी राशि। प्रश्न क्या रहा है, राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष 2022-23 के लिए मीरा पुरस्कार किसे दिया गया? रति सक्सेना को दिया गया। किस रचना के लिए दिया गया? हंसी एक प्रार्थना के लिए इनको यह पुरस्कार दिया गया। पुरस्कार की राशि कितनी मिलती है इसमें? पिचहत्तर हजार रुपये की राशि मिलती है।
राजस्थान साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष 2022-23 के सुमनेश जोशी पुरस्कार किसे दिया गया? ये भी साहित्य अकादमी देती है और सुमनेश जोशी दिया गया था तराना प्रवीण को। इस सुमनेश जोशी पुरस्कार में इनामी जो राशि है वो इक्कीस हजार रुपये का पुरस्कार दिया जाता है। सबसे कम राशि इसी में है, बाकी सब में इकतीस हजार है और मीरा पुरस्कार में पिचहत्तर हजार है। तराना प्रवीण को उनकी रचना किसके लिए दिया गया था? तो उनकी रचना का नाम है एक सौ आठ, एक सौ आठ और इस रचना के लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया। राजस्थान निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा राज्य का पहला इंटरनेशनल एक्सपो कहाँ आयोजित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ये जो आयोजित किया गया ये जोधपुर में किया गया। देखिए Rajasthan international expo, Rajasthan international expo संस्करण कौन सा आयोजित किया गया? तो इसका पहला संस्करण ही आयोजित किया गया और कहाँ आयोजित किया गया? जोधपुर में। किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो Rajasthan export promotion council, Rajasthan निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा इसका जो है आयोजन किया गया। राजस्थान निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा इसका जो आयोजन वो किया गया। क्या कहा गया इसमें? इसमें जो हमारा हस्तशिल्प है, जो हैंडीक्राफ्ट है, हस्तशिल्प के निर्यात को बढ़ावा देने के लिए ये जो है राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो आयोजित किया गया। इसमें दो बातें लिखी गई थी कि एक तो हर वर्ष आयोजित होगा राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो, हर वर्ष आयोजित होगा, और एक हस्तशिल्प निदेशालय, हस्तशिल्प निदेशालय की स्थापना की जाएगी, हस्तशिल्प निदेशालय की स्थापना की जाएगी जोधपुर में। दिल्ली सरकार द्वारा प्रथम चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड राज्य की किस हस्ती को प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया डॉक्टर कृति भारती को। कृति भारती जोधपुर की रहने वाली है और जोधपुर में एक ट्रस्ट चलाती है, उसका नाम है सारथी। ट्रस्ट का नाम क्या है? सारथी ट्रस्ट। इनको वर्ष 2022 का यूथ ह्यूमन राइट्स का बेस्ट अवार्ड दिया गया था। बाल विवाह को लेकर के इनका जो ट्रस्ट है वो बाल विवाह उन्मूलन के लिए काम कर रहा है और उसके लिए ही दिल्ली सरकार का पहला चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड भी डॉक्टर कृति भारती को दिया गया। लास्ट प्रश्न, वन वर्ल्ड टीबी समिट 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? वाराणसी में किया गया। हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। राजस्थान की रैंक 19वें से सुधर के चौथे स्थान पर आ गई है। राजस्थान के आठ जिलों को चार रजत पदक दिए गए, चार जिलों को, और चार जिलों को कांस्य पदक दिए गए थे इसके तहत।
मित्रों, मैं फिर से कह रहा हूँ, इतना ही बेहतर करंट अफ़ेयर्स का कंटेंट पाना चाहते हैं तो मात्र एक सौ निन्यानवे रुपये में करंट अफ़ेयर्स का बहुत बेहतरीन कोर्स हमारे ऐप पर अवेलेबल है। आप Quality Education के ऐप पे जाइए, रिकॉर्डेड वीडियो कोर्स में आपको करंट अफ़ेयर्स का ये कोर्स मिल जाएगा। इसके साथ रुपये निन्यानवे की टेस्ट सीरीज फ्री है। इस बारे में मैं पूरी जानकारी वीडियो के पहले दे चुका हूँ दस दसवें प्रश्न के बाद में। मैं अंत में इतना कहना चाहता हूँ कि यदि आप इस कोर्स को परचेज करते हैं तो मैं आपकी उम्मीदों पर पूरा खरा उतरूंगा, ये मेरी तरफ से एश्योरेंस है। अब क्योंकि यदि आपको ये सेशन अच्छा लगा, ये सेशन बढ़िया लगा, तो आप इस सेशन को लाइक करते करते ज़रूर जाएं। और यदि Quality Education के यूट्यूब पर पहली बार आए हैं, नए हैं, तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि RAS Pre एग्जाम तक आपको हर दिन ऐसे ही सेशंस लगातार मिलने वाले हैं। आपको इस फोर के पैनल की पूरी की पूरी पीडीएफ मैं हमारे टेलीग्राम चैनल quality education RS पर अवेलेबल करवा दूंगा। आप जैसे होनहार एक लाख तीस हज़ार विद्यार्थियों का ये परिवार है, वहाँ पर आपको ये टेलीग्राम चैनल पर ये इस फोर के पैनल की पीडीएफ अवेलेबल करवा दूंगा। और एक खुशखबरी ये, जिन विद्यार्थियों ने करंट अफ़ेयर्स का नौ कोर्स लिया है उनके लिए प्रिंटेबल नोट्स की व्यवस्था भी आपको हो चुकी है। हर महीने के पहले वीडियो के सेशन में आपको प्रिंटेबल नोट्स का ऑप्शन मिल जाएगा, वहां से आप इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। करंट अफ़ेयर्स की सारी पत्रिकाओं का सार आपको वहां पर मिल जाएगा, आप उस कंटेंट पर पूरा भरोसा कर सकते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में अप्रैल के पचास बेहतरीन प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। आप सबकी परीक्षाओं की मंगल कामनाओं के साथ। Thank you.